और चलिए अब नजर डालते हैं दूसरी खबरों पर भी। Sudhir Saxena हो सकते हैं मध्य प्रदेश के नए DGP, बड़ी खबर सामने आ रही है। तो उन्नीस सौ सतासी बैच के IPS ऑफिसर हैं सुधीर कुमार सक्सेना। तो Sudhir Saxena की सेवाएँ तत्काल प्रभाव से मध्य प्रदेश शासन को सौंपी गई हैं। सक्सेना वर्तमान में केंद्रीय सचिवालय में सचिव के पद पर पदस्थ हैं। सक्सेना की वापसी से उनके DGP बनने की चर्चा अब तेज हो गई है। तो बड़ी खबर हम आपके साथ साझा कर रहे हैं। उन्नीस सौ सतासी के बैच के IPS ऑफिसर हैं सुधीर कुमार सक्सेना और अब MP के नए DGP हो सकते हैं। Sudhir Saxena की सेवाएँ तत्काल प्रभाव से मध्य प्रदेश शासन को सौंप दी गई हैं। और इस पूरी खबर पर हमारे साथ आकर्ष शर्मा बने हुए हैं, उनसे हम बात करते हैं। आकर्ष, नाम तो बहुत लोगों का आगे चल रहा था, लेकिन अगर सीनियरिटी की बात करें तो इनका ही नाम सबसे आगे रहा है पहले से ही, तो फिर क्या कुछ आपके पास जानकारी है?
शाहिदा, आपने सही कहा, सीनियरिटी की बात हो रही थी, तीन से चार आईपीएसओ की ही बात हो रही थी और सबसे ऊपर नाम Sudhir Saxena जो आईपीएस है उन्हीं का चल रहा था, क्योंकि सबसे सीनियर बैच के उन्नीस सौ सतासी बैच के आईपीएस अफसर हैं। हालाँकि दिल्ली में पदस्थ थे तो अटकलें लगाई जा रही थी, लेकिन जैसे ही कार्यकाल पूर्व DGP जो है विवेक जौहरी, उनका जब खत्म हो रहा है तो उससे पहले इनका मध्य प्रदेश में तबादला करना ये स्पष्ट करता है कि इनको कोई बड़ी जिम्मेदारी दी जा सकती है। और इसी से चर्चाएँ गर्म हो गई हैं कि मध्य प्रदेश के नए DGP के तौर पर सुधीर सुधीर कुमार सक्सेना कमान संभाल सकते हैं। और Sudhir Saxena की बात करें तो ये आ, कल आ, भोपाल आ जाएँगे और चार तारीख को जब आ, जो DGP हैं उनका कार्यकाल समाप्त होने वाला है तो उससे पहले आधिकारिक तौर पर इनकी घोषणा भी हो सकती है। लेकिन जिस तरीके से इनके दिल्ली से इनकी पता पदस्थापना मध्य प्रदेश में की गई है, उससे चर्चाएँ गर्म हो गई हैं कि मध्य प्रदेश के नए DGP जो हैं सुधीर कुमार सक्सेना हो सकते हैं। वर्तमान की बात करें तो केंद्रीय सचिवालय में सचिव के तौर पर ये पदस्थ थे और अब इनका मध्य प्रदेश में बड़ी कमान इनको मिल सकती है। जी शाहिदा।
जी आकर्ष, आपका धन्यवाद तमाम जानकारी देने के लिए। आपको बता दें कि वर्तमान में Sudhir Saxena secretary secretary cabinet secretariat Delhi में पदस्थ हैं। दो हज़ार सोलह से प्रतिनियुक्ति पर चल रहे हैं Sudhir Saxena. इससे पहले उन्नीस सौ बानवे से दो हज़ार तक प्रदेश के अलग-अलग जिलों में एसपी रहे हैं। दो हज़ार बारह से चौदह तक सीएम के ओएसडी और दो हज़ार चौदह से दो हज़ार सोलह तक इंटेलिजेंस चीफ भी रह चुके हैं।